हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो IITian Trader की एक धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक देखो जो है ना, वो टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो पहले पूरी वीडियो आपको देखनी है और अगर वीडियो से आपको कुछ समझ में आए तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको कमेंट करना है। अब देखो यार, आप में से बहुत सारे लोग ऑप्शन Trading के अंदर कदम रखते हैं। तो आज जब मैंने मार्केट क्लोज हुआ, the video on this weekend, तो मेरे से ना अधिकतर लोगों ने क्या मांगा मैसेज में, पता है क्या बोला कि किस पे वीडियो बनना चाहिए। उन्होंने बोला कि सौरभ भाई मेरा loss हो गया है, सौरभ भाई मेरा एक्स अमाउंट का loss चल रहा है, सौरभ भाई मैंने वाई अमाउंट का loss चल रहा है, अब आप ये बताओ मैं इसको रिकवर कर कैसे करूँ। तो आज मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहता हूँ कि Trading किसको करनी चाहिए। झूठ मूठ की दुनियादारी को देखते हुए अगर आप Trading को एज अ प्रोफेशन चूज करोगे तो पक्की बात है कि यहाँ आप घर दुआर सब बेच दोगे। आपको मैं डरा नहीं रहा हूँ। देखो, अगर इस वीडियो को आप एज अ मोटिवेशन वीडियो, एक टेक्निकल वीडियो, एक डिसिप्लिन वीडियो लोगे तो शायद मैं आपकी लाइफ दस गुना अच्छी बना सकता हूँ। कुछ सवाल हैं जो आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताने हैं और बताना मुझे, मैं आपको अपना ना एक एक चीज़, एक एक पीएनएल दिखाऊंगा, कैसे मैं ट्रेड करता हूँ, कैसे मैं बड़ी क्वांटिटी ट्रेड करता हूँ। वेट करो, लेकिन वीडियो पूरी देखनी है, लाइक दबा के करना ताकि मैं ऐसी वीडियो, क्योंकि देखो स्ट्रेटजी मैं आपको कभी भी सिखा दूंगा, है ना, आपको चीज़ें मैं कभी भी बता दूंगा, आपको मैं लर्निंग इंडिकेटर फिंडिकेटर के, लेकिन आज जो बात दिल से दिल की है ना वो नहीं कह पाऊंगा। अगर मैं आज ही वीडियो देखो नॉर्मली ऐसे ही काम करते हुए बनाने का मन किया बस बना दे रहा हूँ। जनरली ऐसी वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं जहाँ इतने ट्रांसपेरेंसी से आपको चीज़ें बताई जाए। आप कोई भी Trading करने आता है, वो Trading से क्या चाहता है, Trading से वो क्या चाहता है। सबसे पहला तो भैया वो है कि भैया हमको सौरभ भाई प्रॉफिट हो, यानी हम पैसा कमाएं, हमारी ज़िंदगी अच्छी चले। दूसरा कि हम टेंशन फ्री रहें, है ना, हम टेंशन फ्री रहे। अब जो मैं ये सेकंड वाला पॉइंट लिखा हूँ ना, यही Trading की पूरी मानसिकता है। यहीं से Trading की जन्म होती है और यहीं से Trading की एंड भी होती है। जैसे देखो Trading कैसे कैसे लोग करते हैं, आप समझो। पहले वो लोग जो किसी से पैसा उधार लेते हैं, जिसको लोन कहा जाता है। अगर मैं अपना आपको मैसेज दिखा दूंगा ना, तो आए दिन लोग मुझसे कहते हैं भाई मुझे दो लाख दे दो, मुझे पाँच लाख दे दो, मुझे बहन की शादी करानी थी उसका पैसा खा गया। आपका जो लोन है, आप सबसे पहले ये चीज़ सोचो कि आपने जो एक्स अमाउंट किसी से लिया था वो क्या सोच कर लिया था। लोगों को लगता है कि मार्केट है, Trading है, एक लाख डालूंगा, इसका मैं दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख रुपए बना के मार्केट से मैं बाहर हो जाऊंगा। लेकिन ज़रा समझो इसका एडवांस या इसका रेसिप्रोकल करके देखो ना यार कि अगर एक लाख मेरा घुसा तो सब खत्म। ये चीज़ आपके दिमाग में नहीं आती। दूसरी चीज़ है कि पीपल हमेशा क्या करता है ना कि इस बिजनेस में आते ही वो एनजाइटी का शिकार हो जाता है, एनजाइटी, डिप्रेस्ड हो जाता है। आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे ना जो आपको देखो, मैं आपको क्या, मैं आपको मेरी वीडियो आप देखते होगे तो मेरे अंदर एक अलग कामनेस है। ऐसा नहीं कि loss नहीं होता। कितनी वीडियो है loss की यार, पंद्रह सोलह सत्रह, हर महीने में पाँच लाख छः लाख डे loss तो होता ही होता है, पंद्रह सोलह दिन ही आदमी कमा पाता है। लेकिन आपने कभी देखा है कि मेरे दिमाग में वो सारी चीज़ें रहती क्यों नहीं, क्योंकि वही इस पर्टिकुलर वीडियो में बताने वाला हूँ कि who should not do trade, किसको Trading नहीं करनी चाहिए। तीसरी चीज़ क्या होती है कि हर एक एक चीज़, बिजनेस का मतलब होता है कि आप कमाओ, और यहाँ पर अधिकतर आदमी क्या करता है ना, loss करने आता है। loss करता क्यों है उसके पीछे का पूरा लॉजिक मैं आपको सम-, समझाऊंगा। ये क्लियर हो गया। चलो अब एक चीज़ समझते हैं कि सौरभ भाई होता क्या है मार्केट के अंदर, बेसिकली होता क्या है। देखो आपकी तरह मैं भी था, ठीक, जब मैं मार्केट के अंदर आया था, आप कोई ऐसे नहीं हो कि मैं भी आया था मार्केट के अंदर, छः महीने के अंदर मैंने तीस लाख डाल दिए। अब जो मेरे बारे में बहुत पहले से जानता है उसको मैं थोड़ा सा अपने बारे में डिटेलिंग देना चाहता हूँ। देखो आपको एक मैजिकल सूत्र बताऊं। मैजिकल सूत्र क्या है कि पैसा अगर आपके पास है, पैसे से ही पैसा बनता है। अब आप देखो कैसे, मैं समझाता हूँ आपको कैसे बनता है पैसे से पैसा, देखना जरा। विद इन स्टार्टिंग के छः महीने में जब मैंने थर्टी लाख रुपए loss किए तो उसके बाद मैंने Trading बंद कर दिया कि भैया अब मैं Trading नहीं करूँगा किसी भी हाल में, मुझे अब Trading नहीं करना है, है ना, बकवास है, पैसा नहीं है, कुछ होता नहीं है। फिर मैं वापस लौटा। अब कहानी बहुत लंबी, कैसे लौटा क्या लौटा वो चीज़ छोड़ो, लेकिन इस बार जो मैंने छः महीने में तीस लाख वाली गलती की थी, इस बार मैंने वो गलती नहीं की। अब मैंने क्या किया, मैंने समझ गया कि भाई अगर मुझे यहाँ मार्केट के अंदर जीतना है तो मैं यार एक लाख अगर एक महीने में loss करूँगा तब भी मैं उतना ही सीखूंगा, और अगर मैं तीस लाख loss करूँगा तब भी मैं उतना ही सीखूंगा। तो अब मैंने एक डिसिप्लिन बना लिया कि मेरा जो loss होना चाहिए वो एक्स अमाउंट होना चाहिए। अब आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं सौरभ भाई तीस लाख तुम लाए कैसे? भाई मेरे क्या क्या मेरी चीज़ें चलती हैं वो अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। सर्च करोगे तो मेरी रैंकर्स कोचिंग चलती है, मेरे रैंकर्स डिजिटल चलते हैं, rankers pre foundation, rankers NEET. तो मेरे पास पैसों का एक अलग सा सोर्स था जो मुझे मोटिवेट किया था, क्योंकि अगर मान लो यही मेरा तीस लाख लोन रहता तो शायद आज तक मैं तीस लाख का ब्याज भरता रहता, तीस लाख का लोन लेके अपने दिमाग को अलग, अ, अ, जगह लगाए रहता। तो दिमाग जब मेरा अलग जगह लगा रहेगा तो जब मेरे पास पैसा ही नहीं रहेगा तो मैं रिस्क कैसे लूँगा। और एक चीज़ Trading के अंदर हमेशा याद रखो, मैजिकल चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से सुनना। अगर आपके पास, अगर आपके पास पेशेंस नहीं है, अगर आपके पास सेटअप नहीं है और आप उस सेटअप का वेट नहीं कर पाते, बहुत लोगों को लगता है कि यहाँ पर मैं लिया, यहाँ पर नीचे आया, काट के पोजीशन हट जाऊँगा। भाई आपको, आपका एसएल यहाँ है तो आपको एसएल तक वेट करना होगा, या तो आपको टारगेट तक वेट करना होगा। ये होता है Trading. या तो आप स्कैल्प कर रहे हो तब आप Trading के अंदर छोटे एसएल छोटे प्रॉफिट के साथ काम कर गए। लेकिन अब मैक्सिमम पीपल क्या करते हैं कि देखो यहाँ पर मार्केट में उन्होंने एंट्री लिया, ठीक, ऊपर गया मार्केट, यहाँ पर उनको टू लाख का प्रॉफिट दिखने लगा, या मान लो बीस हज़ार का प्रॉफिट दिखने लगा, they will fastly book this profit.
एंड जब वो मार्केट में यहाँ आए, यहाँ ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस दिख रहा है, they will never end, they will never cut this loss. वो माइनस फोर्टी के हो गया तब भी नहीं, वो माइनस सिक्सटी के हो गया तब भी नहीं, अगले दिन ओवरलॉट, ओवरलोड कि भैया मैं इसको अगले दिन लेके चलूँगा। अब ये सब आपको लग रहा होगा कि यार इतना अच्छा मेरे साथ क्यों हो रहा है, मतलब मैं जो बता रहा हूँ आपको लग रहा होगा कि यार मेरे साथ भी तो ऐसा ही होता है। भाई आपके साथ नहीं, मेरे साथ भी हुआ है। और इवन इन सारी चीज़ों का, वही मैं आपको क्या, इन सारी चीज़ों का सार यही है कि जब तक आप इस पर्टिकुलर चीज़ को नहीं इस्तेमाल करेंगे तब तक आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ मैंने क्या बोला, यहीं से शुरू है और यहीं पर सब ख़त्म है। आप समझो, अब पर्टिकुलर एक छोटा ट्रेडर और एक थोड़ा सा प्लेयर में अंतर क्या होता है कि आप जब तक अपने इसका सही से इस्तेमाल नहीं करोगे, आपके पास है, आपके पास सपोज करो दस लाख है, मैंने एक रूल बताया है, वो रूल भूलो मत, हर वीडियो घुमा फिरा के देखो वही होती है, बट आप लोग फिर भी वही गलती बार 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 रिपीट करते हो तो उसमें कोई मज़ा नहीं रहेगा। फिर आप हमेशा फिर चलो बनाते रह जाना, पैसा कभी बन जाए तो कहना। अगर आपके पास एक्स अमाउंट है, डिवाइड करो ट्वेल्व से, एक्स अमाउंट को डिवाइड करो ट्वेल्व से, जो पैसा आएगा that will be your one month cost. आप उसका loss करो, आप उससे प्रॉफिट करो, मुझे नहीं मतलब, आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाओगे। अब मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा रहा हूँ, कौन-कौन लोग होते हैं Trading के अंदर जो कभी सक्सेसफुल हो ही नहीं सकते, देखना ध्यान से। और मैं बताता हूँ, अगर आप इन किसी भी एक में हैं तो भैया आज ही मार्केट को टाटा बाय बाय बोल दीजिए, क्योंकि रिकवर कभी नहीं होता है। हाँ, आपके अंदर बहुत जटिल इच्छा है और आप बहुत स्ट्रांग हैं तो आप काम कर सकते हैं। अब देखो, एक मैं आपको अपनी साइकोलॉजी वर्सेस आपकी साइकोलॉजी को कंपेयर करूंगा। मेरी साइकोलॉजी में बड़े-बड़े जितने भी यूट्यूबर हैं वो भी आते हैं, क्योंकि मैं भी उतना ही फंड यूज करता हूँ। दो चार लोग होंगे जो बहुत बड़े-बड़े फंड यूज करते होंगे, I don't know them, but मैं आपको समझा रहा हूँ। जैसे मान लो कि मैं यहाँ पर अपना नाम लिख दे रहा हूँ, ये मैं हूँ, ठीक है, और ये आप हो। Let's take an example. अब आप ये समझो कि मैं एक लाख क्वांटिटी ले रहा हूँ, ठीक है, वन लाख क्वांटिटी मैं ले रहा हूँ, और आप क्या कर रहे हो, आप दो सौ क्वांटिटी ले रहे हो, ठीक है। अब एक लाख में अगर मैं एक लाख लगा के टेन के बना रहा हूँ, और अगर आप दो सौ क्वांटिटी, मान लो आप, मैं, मैं यहाँ पर दस लाख लगा के दस हज़ार बना रहा हूँ, और अगर आप एक लाख लगा के एक हज़ार बना रहे हो, तो बात मेरे और आप में बिल्कुल एक ही है। आप जितना कमाए मैं भी उतना कमाया, बट देखने में लालच किसको आया, ये देख के आपको लालच आएगा, अरे यार तुम तो दस हज़ार कमा रहे हो, मैं तो एक ही हज़ार कमा रहा हूँ। क्योंकि आप ये नहीं देख रहे हो कि आप क्या कर रहे हो और मैं क्या कर रहा हूँ।
समझो। दूसरी चीज़ क्या है कि और दूसरी साइकोलॉजी देखो, ये एक लाख अगर मान लो मैं दस लाख मार्केट में लगा रहा हूँ और मैं जीरो हीरो प्ले कर रहा हूँ, सपोज करो, तो जीरो हीरो प्ले करने में मैं क्या करूँगा, मैं कभी भी हेजिटेट नहीं करूँगा। जीरो हीरो का मतलब ये होता है कि या तो ये दस लाख का जीरो हो जाएगा या दस का बीस बन जाएगा, बीस का चालीस बन जाएगा। आप एक लाख लगा रहे हो, आपको जैसे ही बीस हज़ार का लॉस दिखेगा, you will cut your position. क्यों? क्योंकि यार आपके पास क्या सोर्स ऑफ इनकम है, एक तो आपकी सैलरी हो सकती है, या आप किसी से उधार लिए हो, या आप किसी से लोन लिए हो। क्योंकि एज ए now आपने कभी प्रॉफिट किया नहीं होगा, आप ओवरऑल प्रॉफिट में अगर रहोगे तो you can use that much money. अब मेरा, मेरा यहाँ पर क्या होगा ये चीज़ समझो भाई, मेरे मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम, जैसे एक तो रेफरल से, दूसरा कोर्सेज से, तीसरा मेरे खुद के पर्सनल यूट्यूब से, चौथा मेरे खुद के जो भी मैंने बिजनेसेस हैं उनसे, पांचवा जो मेरी खुद की कोचिंग प्लेटफॉर्म है, छठवां जो मेरे कोचिंग के डिजिटल प्लेटफॉर्म है। तो मैं सात जगह से कमा रहा हूँ। आप लोग पूछते हो ना कि सौरभ भाई एक हर व्यक्ति कोर्स या रेफरल क्यों बेचता है, चाहे बड़े से बड़ा ट्रेडर हो, एक दो अगर ट्रेडर हम लोग छोड़ दें तो मैक्सिमम लोग आपको दिखते होंगे या तो वो रेफरल अपना बेच रहे होंगे या तो आप कोर्स बेच रहे होंगे। इसमें कोई बुराई नहीं है। देखो अगर मैं आपको कोई नॉलेज दे रहा हूँ, ठीक है, और मैं उसका एक्स अमाउंट चार्ज कर रहा हूँ, तो उस एक्स अमाउंट के पीछे आपको क्या लग रहा है हम लोग बहुत कमाते हैं क्या? नहीं। अब आप एक एग्जाम्पल समझो, ये एक्स अमाउंट मैं क्यों आपको दे रहा हूँ, क्योंकि ये मेरी एक्स्ट्रा इनकम है। और जब आप कहीं किसी एक प्लेटफॉर्म को बनाते हैं, मैं अपना नॉलेज आपको दे रहा हूँ, और इस एक्स्ट्रा इनकम से, ऐसा नहीं कि हर चीज़ आपको सिर्फ पैसे से ही मिल रही। जैसे ये वीडियो है, अट्ठारह उन्नीस वीडियो मेरी हैं जो mind blowing video option trading के अंदर, कभी नहीं। हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें जैसे GOE एक कोर्स है उसके पैसे हैं, advance A to Z course है उनके पैसे हैं, जो कि अपने आप में इंडस्ट्री बेस्ड कोर्सेज हैं। अब आप समझो इसमें जीएसटी है, ठीक है, आपका ऐप का सर्वर का कॉस्ट, OI Tetra के सर्वर का, पचास तो एम्प्लॉय हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये अपना सिर्फ ये समझ लो कि जितना अपन कोर्स बेच रहे हैं उसमें से आप मान लो कि एट्टी टू नाइन्टी परसेंट तो ऐसे ही निकल जा रहा है देने बांटने में। तो आदमी जब मेरे पास सेवन इनकम सोर्सेज है, आपके पास एक इनकम सोर्सेज है, तो सोचो साइकोलॉजी किसकी बेटर होगी। अब आप कहोगे कि सौरभ भाई ऐसे तो सब लोग जो एक एक सोर्स ऑफ इनकम वो ट्रेडिंग कभी करे ही ना। देखो करना उसको भी चाहिए, कैसे, लेकिन अब वही चीज़ वहाँ पर समझो कि ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति सफल नहीं हो सकता। सफलता के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए, आपके अंदर स्मार्टनेस होनी चाहिए। स्मार्ट का मतलब क्या है कि आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। दूसरा, आपका रिस्क रिवार्ड की प्रोफाइलिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। तीसरा, आपको आपके ऊपर कंट्रोल होना चाहिए, आपके इमोशंस पे कंट्रोल होना चाहिए, आपकी साइकोलॉजी अच्छी होनी चाहिए। चौथी चीज़, आपको डायनेमिक ट्रेडर बन के रहना पड़ेगा। डायनेमिक ट्रेडर मतलब खुद से सीख कर खुद से करना है। कॉल टिप्स के भरोसे रहोगे तो दो दिन कमाओगे, चौथे दिन लूज कर दोगे।
अब जब मैं ये पांच बिंदु या चार बिंदु की बात करता हूँ तो इसमें सब कुछ आ जाता है। अब यही चीज़ नहीं कर पाते तो कोई ना कोई गलती आपके अंदर होगी। जैसे स्मार्ट के अंदर वो लोग आते हैं जो price action, technical, fundamental news, global news, global parameter सबकी खबर रखते हैं। रिस्क रिवार्ड जो भैया जानता है कि अगर मैं एक्स अमाउंट आज लूज कर दिया तो कल मैं Y amount X plus Y कमाऊंगा। कंट्रोल उसके अंदर होगा भाई जो जो ढंग से इस पर्टिकुलर चीज़ को समझेगा कि भाई मैं ऐसे करूँगा, मैं इस तरीके से ट्रेड करूँगा, मैं यहाँ पर ट्रेड करूँगा, मैं प्रॉपर रिट्रेसमेंट का वेट करूँगा, मैं जल्दीबाजी में नहीं घुसूँगा, मैं फोमो में करूँगा, फोमो ट्रेड नहीं करूँगा। डायनेमिक में हर एक एक पर्टिकुलर चीज़ खुद से सीखना है, खुद से करना है। अब आप खुद सोच लो इन चार चीज़ों में आपके पास क्या कमी है, कमेंट में लिख दो। अब देखो आप नॉर्मली ये चीज़ समझो, दो चीज़ें। अब आपको मैं बताता हूँ असली सच्चाई, आपने यहाँ तक सीखा। अब सवाल यह जाता है कि सौरभ भाई अगर मान लो मैं इन चारों में से कुछ नहीं हूँ तो क्या करना चाहिए? भाई मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ, छोड़ दो, ठीक है। अगर आप एक भी इसमें से नहीं कर पा रहे हो आप छोड़ दो, टाटा बाय बाय। अगर आप कर पा रहे हो तो कैसे करोगे? देखो मैंने एक थर्टी डेज का चैलेंज अपलोड करता हूँ मैं डेली, उसमें देखो मैं एक सिंगल फिक्स अपना डिसिप्लिन रखा हूँ कि नाइन थाउजेंड क्वान्टिटीज़ में ट्रेड करूँगा, ढाई लाख का एसएल रहेगा और ढाई लाख के पास आज प्रॉफिट रहेगा। ये रहता है, आप लोगों ने देखा होगा, आज सोलहवां दिन हो गया। दूसरी चीज़ मैं करता हूँ जो मेरा पर्सनल बिग अकाउंट है उसमें उसमें स्कैल्प हो गया या हीरो जीरो हो गया। अब इसको देखो, ये वाला तो आप लोग डेली देखते हो, आज इसको भी मैं चलो दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से ग्रो होता है, कैसे काटना होता है लॉस में पोजीशन, कैसे हारना होता है। हारना ज़रूरी है जीतने से ज़्यादा, वो चीज़ ये पॉइंट टच करे आपको ना तो मुझे बताना पारो वो चीज़ जो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ, क्योंकि उसके बिना आप कितना भी हाथ पैर मारते रहो ना, आप नहीं हो। तो अगर आपको अभी मैंने जो बताया या मेरे जो सेटअप है उससे आपको थोड़ा सा मोटिवेशन आया, तो पहले अपने आप से स्ट्रेटजी, कोर्सेज ये गया तेल लेने। अभी सबसे पहले ये काम करो, क्या काम करना है वो देखो। सबसे पहले दो दिन अभी आपके पास है, आपका पैसा भी आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा। पहले आपका फंड है ये एक्स डिवाइड करो ट्वेल्व से, जितना आए वो पर मंथ आप उसी से ट्रेड करोगे। दूसरी चीज़ फिक्स काम करो कि भैया मैं यहाँ तक ही एसएल लूँगा, यहाँ तक टारगेट लूँगा, एक से दो ट्रेड करो बाहर और तीस दिन बाद मुझसे मिल लो। आप बदल नहीं गए तो कहना, ठीक है। और लोन लेकर, किसी से उधारी मांग कर, किसी का पैसा खा कर आप ट्रेडिंग करोगे तो हमेशा loss करोगे, ये भी याद रखना। बाकी जय श्री राम, चलिए सोते हैं, गुड नाइट।